वीडियो का सेकंड पार्ट रिफ्रेक्शन अफलाइट पढ़ेंगे इसमें हम तो जानते हैं रिफ्रेक्शन अफलाइट क्या होता है सब्सक्राइब यह घ्लास है ग्लास डिफ्राराश है ट्रांस्पेरेंट होता है यह भी एक ऐसा मीडियम है जिससे ray of light आसानी से पास कर सकती है और यहां यहां यह air है यह भी एक medium है सपोज यह medium 1 है और यह medium 2 है अब कोई ray of light आई यह ray of light है और यह ray of light इस glass के इस interface पर पड़ी यह interface है भी कोई इस पर incident हुई incident होने के बाद क्या होगा कि यह सीधी नहीं जाएगी ऐसे नहीं जाने वाली यह क्या है थोड़ा सा bend कर जाएगी इस तरह से यह जाएगी तो जब कोई ray of light किसी दूसरे medium के आने की वज़े से अपना रास्ता बदल दे इसी phenomenon को हम कहते हैं reflection of light अब हम इसमें छोटा सा काम और करते हैं क्या कि यह जो interface है इसके perpendicular एक imaginary line ड्रो कर ले रहे हैं यह और इसको हम बोलते हैं normal यह reflection of light में भी पढ़ा होगा आपने नॉर्मल हो गया यह क्या है यह incident ray यह incident ray है और यह क्या है यह refracted ray री फ्रेक्टेड रे रे मिरर में reflected रे थी यहां refracted ray ठीक है इसी तरह से same हमने आपको बताया था कि angle हमेशा normal के साथ बनता है तो देखो normal के साथ incident ray जब एंगल बनाएगा that will be angle i तो यह है एंगल ओफ incidence similarly refracted ray जब इस नॉर्मल के साथ एंगल बनाएगा that will be angle r and this is angle of reflection confusion ना हो इसके लिए आप चाहो तो इनको थीटा 1 थीटा 2 नाम भी दे सकते हो मैं यहां लिख सकता हूँ कि यहां लिख सकता हूँ कि थीटा 1 है confusion की बात क्यों कहा रहा हूँ क्योंकि reflection में भी r angle of reflection बढ़ा था आपने तो confusion ना हो इसलिए मैंने इसको थीटा 2 लिख दिया कोई दिक्कत नहीं तो reflection में क्या देखा हमने कि जब भी तो यह तो हो गया reflection क्या होता है इसके बारे में अब हम जानेंगे reflection क्यों होता है ऐसा क्या reason है कि यह ray of light बेंड कर गई तो देखिए यहाँ यह जो medium मैंने लिखा है न यह medium है optical medium optical medium है यह optical word क्यों लगाया क्योंकि यह transparent medium है transparent medium कैसे जैसे air है water है kerosene है और भी बहुत सारे example हो सकते है अब यह जो optical medium है यह दो तरह के होते हैं एक तो होता है optically rarer medium medium है optically rarer medium है एक होता है optically denser medium है कि शौर्ट में हम इनको rarer medium यह denser medium मोलते हैं रेर medium है यह denser medium है रेर मीडियम क्या है रेर मीडियम हो मीडियम होता है जिसमें light ray की speed fast हो बहुत तेजी से निकल जाए light ray है ना जैसे एयर है यह यह वैक्यूम है उसमें किनी speed से light जाती है denser क्या है denser वो मीडियम है जिसमें speed of light धीरे जाती है slow compared slowly जाए that is denser medium है तो अब हम बात करने जा रहे हैं कि reflection क्यों होता है इसका reason यहां लिख देता हूं में reflection क्यों होता है reflection इसलिए होता है क्योंकि speed of light अलग-अलग medium में अलग-अलग होती है जैसे यहां air है तो यहां speed of light अलग होगी air में speed of light क्या होती है speed of light in air क्या होती है वही 3 into 10 to the power 8 meter per second ग्लास में glass में होती है speed of light कितनी होती speed of light ग्लास यह होती है 2 into 10 to the power 8 meter per second तो यह medium है कैसा air इसके मुकाबले glass के मुकाबले air कैसा है rarer है यानि की rarer medium वो है जिसमे speed of light fast रहे और fast क्यों रहती है क्योंकि density कम होती है density is low और denser medium में density is high तो देखो air rarer medium है इसलिए इसमे speed कितनी है 3 into 10 to the power 8 glass denser medium है इसलिए इसमे speed of light कितनी है 2 into 10 to the power 8 अब आप ध्यान से देखो ray of light 3 into 10 to the power 8 से चली आ रही थी एकदम से और जैसे ग्लास में एंटर हुई speed होगी 2 into 10 to the power 8 तो आप suppose कोई बहुत speed से आ रहा है और अचानक से रुक जाए दीरे चलने लग जाए तो उसकी speed of light देखो bend होगी कर नहीं बेंडिंग अपने अब नजर आएगी या कोई बहुत दीरे चल रहा है और अचानक से तेज़ चलने लग जाए तो भी देखो bending हुई तो यह जो reflection है यह क्यों होता है यह होता है change in speed of light change in speed of light speed of light में change आने की वज़े से reflection होता है क्यों होता है चेंज क्यों आ रहा है क्योंकि mediums are different mediums are different है मीडियम अलग अलगी तो है द्यान से देखो यह एर है यह गलास है दोनों medium अलग है medium अलग है तो speed of light change हो गई speed of light change हो गई तो bending हो गया reflection हो गया समझाई बात speed of light की वज़े से सारा खेल हो रहा है तो यह था पूरा concept के speed of light में परिवर्तन क्यों हो रहा है और reflection जनरली है क्या पूरी चीज यहां cover होगी तो आप इसको note कर लीजे इसके बाद हम देखते हैं कि तो अब देखना है हमें कि यह जो light ray थी जैसे यहां air है और यह glass है तो अगर air से ग्लास में जाएगी तो क्या होगा और अगर उल्टा हो जैसे suppose इधर यह glass है और glass से अगर यह glass है और यह air है ग्लास से अगर में आएगी तब bending किदर होगी और air से glass में आएगी तब bending किदर होगी तो मैं इसमें करना क्या है सबसे पहले देखो air कैसा medium है rarer और glass कैसा है dencer इधर देखो glass कैसा हैrag dancer medium है और air कैसा है rarer medium है अब जहां तर देखो सबसे पहला काम होता है कि हम normal draw कर लें तो जैसे हमने यहाँ यह normal draw कर लिया ऐसे ही इधर भी हमने normal draw कर लिया ठीक जो actual incident ray है यह वाली वैसे तो यह अगर glass नहीं होता तो यह यह चली जाती ना ऐसे यह भी ऐसी चली जाती अगर यह बाहर air में ना आता तो ऐसे चली जाती अब क्योंकि glass है तो ध्यान देने वाली चीज़ क्या है कि अगर कोई भी medium यह rarer है और यह dancer है तो अगर rarer से rarer से dancer में जाए तो bending किदर होगी और अगर dancer से rarer में जाए तो bending किदर होगी थ्यान से देखना आसान चीज़ है याद रखना कि अगर rarer से dancer की तरफ ray of light जा रही है तो वो normal की तरफ bend होती है तो यह normal देख अधर है यह normal है तो यह ray of light इस normal की तरफ bend होगी यह तो क्या याद रखना है अगर rarer से dancer में जा रही है कोई भी ray of light तो it will bend it will bend towards normal इसी तरह से अगर dancer से rarer में जाए dancer से rarer में जाए तो याद रखना कि यह normal से दूर जाएगी तो यह आप लिखोगे इस चीज़ को याद रखना है कि अगर rarer से dancer में जा रही है तो नॉर्मल की तरफ bend होगी और dancer से rarer में जा रही है तो नॉर्मल से दूर bend होगी यह दो चीज़े मैं आपको बता दी अब हमें देखना है कि कोई भी reflection ना हो यानि कि what will be the conditions for no refractions conditions for no refractions कि reflection हो ही ना उसकी condition क्या हो सकते है तो पहली condition तो यह है कि reflection कब होता है जब medium change होता है हम medium को same कर देते है जैसे मालो अभी यह medium अलग-अलग है कि यह मान दो glass है और यह air है इसी वज़े से यह जो ray of light है यह ऐसे bend हो रही है हमने क्या किया कि इस glass को यहांज अड़ा दिया ग्लास को अटाओगे तब क्या होगा medium दोनों सेम हो गए ग्लास को अपने अड़ा दिया तो पहला medium भी air ही है दूसरा medium भी air ही है तब तो कोई bending होगी नहीं सीधी जाएगी न तो conditions for no regression पहला क्या है when both mediums are same when both mediums are same second second condition क्या है second condition है कि अगर incident ray zero degree angle बनाए normal के साथ यानि कि इस surface के बिलकुल perpendicular incident हो तो आप लिखेंगे when ray of light ray of light is incident perpendicular to the surface या आप ये भी कह सकते हो देखो normal के साथ ही तो incident angle बनता है normal के साथ अब आपने ये जो incident ray ऐसे बिलकुल perpendicular गर दिया तो normal और incident ray दोनों बिलकुल coincide कर रहे हैं इसका मतलब इसका मतलब ये हो गया कि ये जो angle eye है ये zero degree है angle eye zero degree हो या perpendicular दोनों एक ही बात है और medium से वह इन condition में कोई reflection नहीं होगा there will be no reflection ठीक चलते हैं अब आगे refractive index की तरफ और laws of reflection की तरफ पहले laws of reflection कराते हैं तो refractive index कराते हैं अब है laws of reflection के बारे में बढ़ते हैं तो जैसे laws of reflection पढ़ा था दो थे न उसमें लो एक था angle eye ये angle r के बराबर है एक पढ़ा था के normal incident ray reflected ray ये सभी के सभी एक ही plane पर incident होते हैं है तो laws of reflection में भी दो ही लोग है फस्ट और सेकेंड में लिख लेता हूं अब सपोज कि कि यह मीडियम ग्लास कि यह मीडियम टू है और यह है एयर यह मीडियम बन है यह रेर मीडियम है यह डेंसर मीडियम है इतनी इनफरमेशन अमने लिख ली यहां कोई incident ray ठीक है यह आपने नॉर्मल ड्रोगर लिया नॉर्मल है और यह इस तरह से हुँ रीफ्रेक्ट हो गई तो मैंने आपको बताया था कि यह तो है incident ray incident ray this is refracted ray this is angle of incidence and this is angle of refraction अब यह द्यान लगना यह यह equal नहीं होते यह बोथ आर नॉट इक्वल ठीक है यह बोथ आर नॉट इक्वल अब ध्यान देने वाली बात क्या है कि यह incident ray नॉर्मल और रीफ्रेक्टेड रे यह इस सेम इंटरफेस पर इंसीडेंट हो रहे हैं है ठीक है सेम इंटरफेस पर इंसीडेंट है यानि कि इसी जगे पर है तो पहला नियम क्या है कि दा इंसीडेंट रे नॉर्मल ये रिफ्रेक्टेड रे रिफ्रेक्टेड रे अड रै अड प्यूंत ओंडेंट बेलь Switch & वंदा, same interface, ठीक है, सबी के सबी एक interface पर हैं ये, second लोर ये कहता है कि ये जो angle I है, और ये जो angle R है, अगर इन दोनों का sign angle लूम है, जैसे sign of I and sign of R, तो ये constant होता है, ये constant होता है, तो इसको आप बोलेंगे कैसे, तो देखो, i क्या है angle of incidence r क्या है angle of refraction ठीक है इसको हम बोलते ratio तो आप बोलोगे the ratio of sine of angle of incidence to sine of angle of refraction is constant अब यह दिहान देने वाली बात एक और क्या कि यही जो term आपको दिख रहा है sine i upon sine r is equal to constant यह refractive index भी कहलाता है इसको हम refractive index भी कहते हैं और इसे हम represent करते हैं n21 से यह n21 क्या है तो अब फिलाल मैं आपको n2 upon n1 लिखके दिखा रहा हूं और यह हम refractive index में समझेंगे कि यह कहां से आया अच्छा यह क्या है यह refractive index है दिखान रगाना यह क्या है refractive index और यह जो rule है sine i over sine r is equal to constant is equal to n21 इसी को हम दूसरा नाम देते हैं that is snail's law तो यह आपके snail's law पूछा जाए तो वो भी sine i by sine r is equal to constant is equal to n21 के बराबर होता है ठीक है तो यह refractive index के दो rule है यह laws है क्या कि incident ray normal और refracted ray सभी एक ही interface पर लाई करेंगे दूसरा है कि यह angle of incidence और angle of refractive index का sign of angle आप ले लो यानिके sine i over sine i ले लो तो यह constant होता है ठीक है तो यह हो गया reflection of light के लॉज हो गए दो अब इसके बाद हम पढ़ेंगे refractive index इसके बारे में ठीक है पॉस तो यह है important topic refractive index जिसमें बच्चों को confusion भी काफी होता है तो ज्यान से समझना है आसान चीज ही ठीक refractive index क्या है तो यह term बताता है कि जब कोई ray of light एक medium से दूसरे medium में जाएगी तो वो कितना जादा bend होगी यानि कि किस extent तक वो bend हो सकती है यह आपको refractive index से पता चलेगा refractive index की value आपको दे रखी होगी जैसे refractive index of glass होता है 1.3 refractive index of glass is 1.3 and refractive index of air is 1 approximately 1 और vacuum का 1 होता ही है ठीक तो जहां देखा अब refractive index glass का ज्यादा है 1.3 है और air का है 1 तो refractive index होता है ratio किसका refractive index होता है ratio किसका तो यह ratio होता है speed of light speed of light in medium 1 upon speed of light in medium 2 यानि की air में speed of light कितनी थी वो यहां लगा अपने और glass में speed of light कितनी थी वो यहां लगा आपने एर दर हो गया glass दर हो गया है अब हमें लिखने का तरीका समझना पड़ेगा यहां हम comparison कर रहे हैं दो जो medium है इनके refractive index का comparison हो रहा है बेसिकली ठीक है तभी आप पता लगा पाऊगे ना कि कहां किदर को बेंड हो गई तो जैसे यह कोई ray of light है यहां आपने नॉर्मल ड्रोग गिया और यह इस तरह से यह बेंड हो गया अब बेंड हुआ है यह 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 फ्लाइट दर को बेंड हुआ है तो हम देखते हैं मीडियम टू का मीडियम वन के मुकाबले comparison होता है यह यह निकि मीडियम टू में कितनी bending हुई विज कंपेर किसे कर रहा है मीडियम बन से मीडियम टू का comparison हो रहा है मीडियम टू से speed of light मीडियम वन अपन मीडियम टू कर लिया आपने लेकिन यह जो comparison हो रहा है refractive index of medium 2 to the refractive index of medium 1 तो यह लिखा जाता है उल्टा यानि कि यहां लिखो गया आप n2 upon n1 यह n2 क्या है तो यहां में लिख देता हूं n2 है refractive refractive index of medium 2 medium 2 क्या था glass ठीक है यह क्या है n1 refractive index of medium 1 medium 1 क्या है air है तो यह दो refractive index आपने compare किये उनका formula speed of light in medium 1 upon speed of light in medium 2 आपने speed of light in medium 1 मान लिया वी 1 है और speed of light in medium 2 मान लिया आपने वी 2 है ठीक है speed of light in medium 1 के तना है वी 1 और speed of light in medium 2 के तना है वी 2 एंड टू अपॉन एन वन जो लिखा है इसको हम ऐसे लिखते हैं अब आपके सामने पूरी चीज है यह एंड टू वन को किस तरह से लिखा है इस तरह से और यह जो refractive index मैंने आपके सामने लिखा है इसको मैं कहते हैं relative refract index relative refractive index यानि कि दो medium के refractive index का comparison हुआ है कि दो medium के refractive index का comparison हुआ है पॉस कर दो से अब यह आपने देख लिया relative refractive index था यह दो मीडियम के refractive index का comparison कर रहे हैं और वह भी मीडियम 2 के refractive index का comparison हो रहा है मीडियम 1 के मुगाबले तब ही पता चलेगा कि बेंडिंग किस extent तक हुई है इसके refractive index का comparison हो रहा है इसके साथ ठीक तो जब हमने n2 का refractive index n1 के साथ compare किया तो हमको मिला v1 upon v2 अब यह आया कैसे देखो इसको देखते हैं तो पहले तो देखो कि अगर हम अलग अलग मीडियम का refractive index निकालते तो क्या होता जैसे हम n2 को निकालना चाहें हम चाहते हैं कि यह जो ग्लास है इसका refractive index क्या होगा तो refractive index जो होता है वह होता है यह speed of light in vacuum speed of light in vacuum upon speed of light in that medium speed of light in medium अब medium क्योंकि 2 है तो यह में 2 लिख देता हूं इसको हम कम लिखते हैं small c से और इसको मैंने लिख दिया वी 2 तो यहां से ध्यान से देखो यह refractive index अगर किसी medium का निकालना है तो जैसे मुझे air का refractive index अलग निकालना है ग्लास का refractive index अलग निकालना है तो ग्लास का अगर आपको निकालना है तो speed of light in vacuum upon speed of light in medium 2 इसी तरह से अगर मुझे air का निकालना होगा तो क्या होगा वह होगा c upon v1 ही तो होगा अब यह जो मैं separately सबका अलग-अलग refractive index निकाल रहा हूं इसको कहते हैं absolute refractive index और जब मैं इस refractive index और इस refractive index को compare करूँगा तब मुझे मिलेगा relative refractive index तो चलो इसका comparison कर देते हैं तो मैं यहाँ से ratio लेने जा रहा हूं N2 upon N1 तो N2 की value कितनी थी c upon v2 थी और N1 की value कितनी थी c upon v1 थी c common है यह कट गया इसका multiply इदर होगा इसका multiply इदर होगा तो यह हो गया N2 upon N1 is equal to v1 upon v2 और इसी को हम लिखते हैं इसी को हम लिखते हैं N2 1 N2 1 का मतलब क्या है कि glass 2 के refractive index का comparison हुआ है glass 1 के साथ यानि कि bending जो है वो medium 2 में हुई है और यह हमें देखना आए कि किस extent तक हुई है अगर उल्टा होता तो उल्टा का मतलब अब हम उल्टा करने जा रहे हैं जैसे glass से air में जाता यहां glass है यहां air है ठीक है अब क्या होता तो अब यह बन गया medium 1 यह बन गया medium 2 ठीक है तो कैसे लिखते इसको या ऐसी रहने दो पहले जैसे रहने दो confusion नहीं होगा glass 2 medium 2 यहां भी है यहां भी रहने दो यह medium 2 है यह medium 1 है compare किसे करते थे बादवाले मैं से पहले वाले ओ compare किया जाता था refractive index कैसे compare होता इसका बादवाला पहले लिखते जाने के n1 upon पहले वाला बाद में जाने के n2 और यह बरावर किसके होता बरावर किसके होता भई speed of light speed of light in medium 2 upon speed of light in medium 1 v2 upon v1 और इसको हम लिखते कैसे यह लिखा जाता n12 is equal to v2 upon v1 अब जरा ध्यान से देखो एक और चीज क्या कि यह जो n21 है आपने निकाला था v1 upon v2 है और यह जो n12 है यह आपने निकाला था v2 upon v1 है तिनमें relation क्या आपस में ध्यान से देखो तो यह आप इसको ऐसे लिख सकते हो n21 is equal to 1 upon v2 upon v1 और v2 upon v1 किसके बरावर n12 के ताप लिख सकते हो n21 is equal to 1 upon n12 या फिर आप ऐसे कह सकते हो n21 का multiply अगर मैं n12 में करूँगा तो result आएगा 1 यह पूरी कहानी है refractive index की से जादा कुछ भी नहीं है short में और बार आपको बता देता हूं है कि अगर मुझको अलाग-अलाग medium का refractive index चाहिए कि यह medium 1 है यह medium 2 है तो air का अगर मुझे refractive index चाहिए ठीक है तो मैं लगा लहाँगा speed of light in vacuum upon speed of light in air C से represent कर देते हैं इसको यह हो गया CYV2 दूसरा glass का आपने नकाला N1 that is CYV1 इनका ratio ले लो आप अगर आप दोनो refractive index का ratio लेते हो तो यह बन जाता है relative refractive index और अगर आप इनको single operate करते हो तो यह बन जाता है absolute refractive index यह होगी कहानी refractive index तक की अब इसमें एक topic और है that is rectangular glass slab उसको फटाफट देख लेते हैं इसके बाद फिर आएंगे हम lenses पर तो rectangular glass slab से reflection हमें पढ़ना है तो देखो यह है glass अब तक कि जदिनी चीज़ें आपने पढ़ी हो सब इसमें आ जाएंगी है यह पूरा glass है ठीक है मैंने लिखा यह glass है और यह air है medium 1 हो गया यह और यह क्या हो गया medium 2 अब suppose कोई incident ray इस तरह से इस glass पर पढ़ने जा रही है अगर ए glass नहीं होता तो यह कुछ इस तरह से चली जाती नहीं है अज़िए लेकिन क्योंकि glass है तो आप क्या करोगे पहले तो एक normal ड्रोग लो कि अधर को बेंड होगी अगर रेर से डेंसर में जाती है तो किदर बेंड होती है नौर्मल की तरफ यानिकि यह रेर मीडियम है यह डेंसर मीडियम है तो यह बेंड होगी नौर्मल की तरफ यह बेंड होगी देखो अब फिर से यहां एयर है यानिकि यह रेर मीडियम है फिर से आप नौर्मल ड्रो करोगे एक अगें अब क्या होगा यह नौर्मल से दूर चली जाएगी यह हो इसका है यह आग यह इदर तो यह जो रे इंसिडेंट हुई थी देट इस इंसिडेंट रे यह तो इंसिडेंट रे है ये क्या है ये refracted ray है इसको हम कहते है emergent ray emergent ray ठीक है और ये जो angle है ये है angle of incidence यानि है ये जो आई है ये क्या है angle of incidence है ये जो angle है ये क्या है angle of refraction angle of refraction और ये जो angle बना है that is angle of emergence angle of emergence ठीक है अब या एक चीज और ध्यान से देखो क्योंकि ये दौनों एक दूसरे के parallel हैं तो ये वाला जो angle है इसके बरावर alternate angles होगे नहीं तो ये भी angle R ही होगा और एक चीज इसमें याद रखना from the conclusion that angle I will be equal to angle E इसके बरावर बैठे गए इसमें एक और question आता है जो काफी जादा important है वो है कि ये बताओ लेटरल शिफ्ट लेटरल शिफ्ट या फिर लेटरल डिस्प्लेस्मेंट क्या होता है ये एक important question है तो ध्यान रखना कि जो actual incident रे थी ये वाली और ये जो इन दौनों के बीच की ये जो दूरी है परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इसे में डी से डिनूट कर रहा हूं यहीं है लेटरल लेटरल शिफ्ट तो यह डी क्या है तो आप यह लेख सकते हो दो कि यह तो यहां तक खतम हुआ reflection के reflection क्या होता है यह आपने पढ़ा अब हम पढ़ेंगे reflection reflection through lenses lenses में reflection किस तरह होता है और आपकर इस लेबर से उसमें थिन लेंसे ध्यान लगना ठीक है बढ़ेंगे reflection of spherical lenses अब जनरली lenses जो है यह दो टाइप के हैं एक तो है कॉन वेक्स लेंस और एक है concave lens मिरर में भी आपने बढ़ा दा मिरर भी दो तरह के होते हैं convex होता है concave होता है ऐसी lenses होते हैं convex lens और concave lens अब यह जो lens है जैसे में चश्मा पहने हो नहीं तो यह lens है इस आर लेंस दो कर्वड कर्व सर्फेस एक बादो ट्रांस्पेरेंट होनी उनी चाहिए लेकर यह ट्रांस्पेरेंट है सर्फेस केर वह यह चुछ में यह मिला दिया कर्व तो यह अब कहलाएगा लेंस ऐसे ही मान लो ये curved है और आपने एक एक plane विला दिया ये भी lens है इधर plane है और इधर आपने मिला दिया ये भी lens है ये curve हैं दोनों ये भी lens है ये सबी lenses है और lenses का अस्तमाल, microscope, telescope, lenses, magnifier, demagnifier तौम जागे पर इनका यूज होता है ठीक है तो अब convex और concave जो lens हैं यह जो दो lens आपको दिख रहे हैं तो यह दोनों lens जैसे convex lens है तो दो curved surfaces वो भी convex वाली जैसे यह और यह आपने मिला दी तो यह बन गया convex lens, concave, दो concave surfaces आपने मिलाई यह concave और यह concave उल्टा, यह concave हो गया, तो यह है convex lens और यह है concave lens अब इन lenses की खासियत यह है, कि object जो आप रखोगे चाहे इदर रखो, चाहे इदर रखो, कहीं भी रख लो चाहे इस साइड रख लो, चाहे इस साइड रख लो भाई, है तो आर पार, light ray पार जाने वाली है, ठीक है ऐसे ही, यह जो lens है, इसके object इदर रखो, यह इदर रखो इनकी खासियत देखो, इसकी खासियत यह है, कि अगर कोई ray of light आई, यह ray of light आ रही है, यह ray of light आ रही है तो इनका काम होता है, convex का काम होता है, कि यह converge करता है, converge का मतलब एक point पर मिला देना तो convex lens, rays of light को converge करते हैं, इसलिए इनका दूसरा नाम है, converging lens convergence lens, converging lens, अब यह concave lens क्या करते हैं, देखो, जैसे यह ray of light है और यह ray of light है तो यह क्या करते हैं, यह diverge कर देते हैं, यह diverge हो गया, यह diverge हो गया, दौनों को diverge कर दिया इसलिए इसका दूसरा नाम है, diverging lens convergence lens, converging lens और diverging lens, ठीक है, पहचान कैसे करोगे, कौन सा convex lens है, और कौन सा concave lens है, जब भी आप देखोगे ना, तो जैसे मानलो कोई, पेज इस पर लिखा हुआ है, आप वो lens लेन आपको छोटा देखेगा, जैसे मेरा चश्मा है, इससे छोटा ही नजर आएगा, अगर आप देख पा रहे हो तो, तो यह जो मैं पहने होगे हूँ, तो इसमें यह D-magnifier का काम करता है, यानि कि जो चीज एक्चॉल साइज गिया वो छोटी नजर आईगे आपको, और आपके दादा जी का या आपके पापा का चश्मा अगरो तो देखना, उसमें आप देखोगे तो जो अलफा बेट सम आपको बड़े नजर आएगे, तो वो Convacs Lens होते हैं, तो पहचान पाऊगे आपको बता दीगे, यह Converge करने का काम करता है, यह Diverge करने का काम करता है, चलो, अब यह तो मैं बढ़ लिया के Lens अचा है Lens बहुत तरहें के, लेकिन आपको अपने Slaves में दो ही पढ़ने हैं, तो बाकियों पर ज्यादा आपको discussion की जरुवत नहीं है, यह आपके Slaves में हैं, इन ही पर हम discuss करेंगे, तो अब हम अलग-अलग जो terminology हैं, इसमें Lens से जोड़ी हुई, उनको समझते हैं, यह तो आप ध्यान रखना कि यह दो surfaces हैं, curved उनको मिलाया है, एक curved surface यह है, और एक curved surface ही है, तब यह बन गया, ऐसे ही, एक curved surface ही है, ऐसे बनाया, देखो आप, अब देखो टर्मिनलोजी है ना, टर्मिनलोजी, जैसे टर्मिनलोजी आपने mirror में बढ़ी दिया, ऐसे ही इनकी भी टर्मिनलोजी है, जैसे सपोज, अगर मैं convex draw करता हूँ, यह मैंने convex draw कर दिया, सपोज, तो अगर यह वाला जो curved वाला हिस्सा है, किसीने किसी स्फेर में से निकाला गया होगा, ऐसे ही यह वाला जो curved हिस्सा है, यह भी किसीने किसी स्फेर में से निकाला गया होगा, है ना, यह किसीने किसी स्फेर में से निकाले होंगा दोनों, यह वाला, मानलों, यह पूरा एक स्फेर था, इसमें से इतना ट center होगा इसका नाम Doga C1 इसका नाम दे दिया मैंट S2 पिया आएंड मैंने ड्रो कि जो इन दोनों से पास होती हुई जा रही है और इसका नाम आप जांबर यह इसमेफले एक्सेस होता है इसका नाम आप जांते है यह प्रिंसीबलेक्सेस होता है यह सीवन सीटू क्या है सरकिल का सेंटर होदाना तो यह सीवन यह सीटू यह क्या है सेंटर आफ करवेचर हो गए अच्छा कुछ books में यह 2F1 से भी represented है 2F1 लिखा होगा यहां 2F2 लिखा होगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है वो नाम से में ठीक है अच्छा जी अगर इनके यह जो दो points है इनको अगर मैं dotted line से मिला दूँ तो यह principal axis को इस point पर cut करेंगे इसका नाम मैं दे देता हूँ O तो यह O क्या है यह है optical center यह क्या है optical center है और अगर मैं यह नाम दूँ यहां AB तो यह जो AB है it will be aperture इसको अपर्चर कहते हैं इसकी edges को हमने measure कर लिए that is aperture अच्छा यह जो C1 दिख रहा है आपको यहाने के center of curvature दिख रहा है और optical center दिख रहा है तो यह जो दोनों के बीच की दूरी है that will be radius of curvature R1 और इदर कितना हो जाएगा यह R2 ठीक तो यह R1 R2 क्या है यह radius of curvature ने रहे बाई circle तो पड़ा होगा ना सबने circle पड़ा होगा circle होता है इसमें center होता है यह radius होता है वो ही है same अब center of curvature और optical center के just बीच में लाई करता है focus तो यह हो गया F1 और यह हो गया F2 तो यह F1 F2 क्या है F1 F2 क्या है तो यह principle focus principle focus और principle focus और optical center के बीच की जो दूरी है इसे हम small f से represent करते हैं it is focal length focal length ठीक है यह भी focal length है यह भी focal length है यह भी focal length है यह बताया मैंने किसका convex का है similarly concave में भी यह कानी होने वाली है कि माल लो यह एक sphere है और एक sphere यह है मैंने दोनों points यहां मिला दिये यह बनिया देखो concave lens यह इनका center है आपने यह से एक line draw कर ली इस तरह से यह center होगे दोनों के c1 c2 और बिल्कुल जस्ट बीच से मैंने एक line draw कर दी this is optical center इसके बीच में focus यह radius of curvature यहां तक यह r2 हो गया यह focal length हो गया से मैं भाई दो spherical surfaces से यह भी बनाएं दो spherical surfaces से यह भी बनाएं तो यह क्या है यह terminology हो गई lenses की terminology का इस्तिमाल इसलिए कि जाता है ताकि जिन words का हम आपको topics dictate करने में यूज करेंगे तो आप समझ पाऊगे कि क्या चीज बूली जा रही है कि फोकस का बोल दिया ग्रेटिस फर्विचर क्या बोल दिया यह ध्यान लखना यह 2 f1 f1 आपको अपनी इन लेंसे के सामने object रखेंगे और image कहां बनेगी यह देखना है मैं बस अलग अलग पोजिशन पर object रखेंगे और यह देखेंगे इमेज कहां बनेगी आपको अबसर जी अबजेट किदर रखें चाह इदर रखो चाह इदर रखो कहीं भी रख लो किसी एक फोकस का अब चलते हैं इमेज फॉर्मेशन बनाने लेकिन उससे पहले यह सीखना पड़ेगा कि इमेज बनती कैसे है यानि कि हमें सीखने पड़ेंगे इसको नोट करिए इसके बाद हम चलते हैं रूद्स फॉर्मेशन पर तो दोगो रूद्स फॉर्मेशन तो इसर मैं लिखता हूं कोनब्वैक्स लेंस और रिखता हूं कोनकेव लेंस do convex lens or concave lens मैंने दौनों तरफ partition कर द है समझाने के लिए तो दो को तीन रूल है फस्ट लेख देता हूं इदर second लेख देता हूं इधर थर्ड लेख देता हूं अ ऐसे की इधर है first इधर है second और इधर है third देखो ध्यान से convex lens बनाया मैने यह रहा convex lens यह principle axis है यहाँ C1 या 2F1 आप लिखना चाहो 2F1 लिख लो यहाँ principle focus F1 F2 2F2 या C2 आप लिख सकते हो ठीक अब सपोज मैंने कोई object रखा यहाँ object वो तो बाद में रखेंगे पहले देखना है rules देख रहे है तो अगर कोई ray of light principle axis के parallel जाती है देहान से सुनना अगर कोई ray of light principle axis के parallel जाती है तो वो focus से पास करती है ऐसे दोनों में same condition है यही कहानी इसमें भी है कि मान लो यह कौन cave lens है अप्टिकल सेंटर इसका भी है अप्टिकल सेंटर तो यह है 2f यह है f यह है f यह है 2f कोई ray of light यह पैरलल है principle axis के तो इसमें जब आपको पता है ना कि diverging होता है यह चला जाता है actually focus से पास नहीं हो रहा है यह तो भग गया भाई दूर साथ चला गया यह आपको extend करना पड़ेगा पीछे की तरफ ऐसे बाजब आपको extend करोगे तो आप देखोगे कि यह focus से पास हो रहा है तो यहां it actually passes through focus and it appears to pass through focus ध्यान दखना क्या it appears to pass through focus actually pass नहीं होता है यह appears to pass through focus second case देखो जैसे यह है यह हो गया 2f ही लिख देता हूं चलो मैं f f 2f दूसरा कहता है कि यह कोई ray of light है और वो ray of light focus से पास हो रही है यह तो reflection के बाद यह principle axis के parallel चलिए इसका उल्टा हो गया एक तरह से देखो तो यह parallel था focus से पास हो गया यह focus से गया तो parallel हो गया स्वेम कान इसमें भी आने वाली है देखो यह क्या है यह optical center f f 2f 2f कहता है कि अगर कोई ray of light focus से पास होती हुई appear हो रही है आपको यह focus पर पढ़ने वाली है तो इसमें सारा खेल appearance का लगेगा कि हां focus से पास हो रही है लेकिन focus से असल मैं actually मैं यह focus से पास नहीं हो रही है अगर आप इसको extend करोगो तो focus तक पहुंच जाएगी अगर ऐसी इस्तिती बनती है तो यह principal access के parallel चली जाएगी थर्ड रूल थर्ड रूल कहता है कि यह optical center है f 2f f and 2f कहता है कि अगर कोई ray of light अगर कोई ray of light optical center से उकर पास होती है तो it will go undeviated बिना disturbance वह बिल्कुल सिदी जाएगी इसमें भी यह कहान ही होगी से मानलो यह optical center है यह focus यह 2f यह f और यह 2f तो अगर optical center से उकर जा रही है तो undeviated पास हो जाएगी तो यह 3 rules है convex के लिए पहला rule क्या है ध्यान लगना सेम है लगवग अगर principle axis के parallel है तो then यह focus से पास करेगी इसमें parallel है तो focus से पास होते हुआ लगेगा आपको focus से पास हो रही है इसमें अगर focus से पास हो रही है तो principle axis के parallel चली जाएगी तो focus से पास हो रही है principle axis के parallel फोकस से पास होती भी नजर आ रही है लेकिन प्रिस्टिबिल एक्सिस के पैरल तीसरा है अगर ऑप्टिकल से पास हो रही है तो अन्डेविएटर जाएगी यह बिना डिस्टर्बूई चली जाएगी इन मैसे कोई से दो रूल लगाओ इमेज बन जाएगी ठीक है तो इमेज हम बनाएंगी कैस कैसे देगो सबसे पहले ऑबजेक्ट को में रखेंगे इंफिनिटी पे फिर लेगाएंगे यहां टू एफ-वन से थोड़ा पीछे फिर टू एफ-वन पर रखेंगे फिर टू एफ अब हम पढ़ाएंगे इमेज फ़र्मिशन बाइक ओनवेक्स छे पोजिशन से अलग अलग जगह पर देखेंगे पहले इंफिनिटी पर रखेंगे यह अलग अलग पोजिशन से देखो पहला कंडिशन के अगर लेंस है कॉन वैक्स यह अप्तिकल सेंटर है यह फोकस है यह यह 2F है यह F है यह 2F है और और अबजेक्ट रखा है कहीं इंफिनिटी पर इंफिनिटी का मतलब काफी दूर रखा है ऐसी स्थती में जो इमेज है वो कहां बनेगी देखो तो मैंने आपको बताया था वह जो तीन रूल थे उन तीन रूल मैं से कोई से भी दो रूल लगा इन देखो आइगा देखो आउट्फुट्स इम आयेगा रहला शेया वख लाइगा और रहलाई अगर ठैखb थे तो दोनों के दोनों देखो फोकस से पास हुए image कहा बनेगी फोकस पर image का size कैसे पता चलेगा तो जो principle axis है उससे जहां भी दोनों rays intersect करें ऊपर इंटरेट करें या नीचे इंटरेट करें आप उसे बसे मिला दो वही इमेज का साइज होगा अब यहां तो आपको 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 सर यहां कहां उपर नीचे तो बिल्कुल फोकस इसी पर आई है तो अगर इसे जूम किया जाए थोड़ा सा जूम किया जाए तो यह कुछ ऐसे आ रहा होगा बहुत छोटा जूम करने पर दिखेगा यह चूटा सा तो जो इमेज बनी है यह पॉइंट साइज की बनी है बहुत चोटी पहले तो देखो इमेज बनी कहां फोकस पर तो आप यह क्या लिखोगे आप यहां लिखोगे एक एक फोकस एफ नाम दे दो इनका चाहँ तो यह एफ वण एफ टू एफ टू है आप यह एफ टू लिख दो साइज बताओ साइज मैने आपको बता है पॉइंट साइज प्रिंसीपल एकसिस से देखते है कितना उंचा है तो उंचा ही तो आई नही पाली बात है हाई ली डिएमिस नेचर कासा है तो जब भी दो रेज एक दूसरे को वाकई में कट करती है तो इसको हम बोलते है रिएल इमेज औो रिएल के जोड़ी दार है इन वर्टेड कि अगर इमेज रियल है तो इन वर्ट झाहरो रियेल एंड एन था पैला किस हो गय तो यह रहा लेंस 2F, F, F और 2F और आपने अबजेट को रखा 2F से थोड़ा पीछे थोड़ा साई पीछे रखा है रूल लगाओ जो आपने पढ़े हैं पहले रूल गाएगा अगर पैरलल जाएगा तो फोकस से पास होगा यह फोकस से पास होगा दूसरा रूल दूसरा रू जाएगा ऐसे करके यह देखो दूसरा रूल भी लगा के दिखा देता हूं आपको यह जाएगा यह फिर यह उप्टिकल सेंटर वाला है तीसरा रूल यह फिर दूसरा रूल कौन सा था फोकस से अगर जा रहा है तो वह ऐसे पास होगा तो मैंने तीना रूल लगा के दिख एक्सिस था इससे उस पॉइंट को मिला दो जहां इंट्रसेक्शन हुआ है तो यह पॉइंट आपने मिला दिया यह है इमेज कि कावनी मेज एफ और टू एफ के बीच में बनेगी गई अब यहां लिखो आप आप से पूछा जा रहा है कि पॉजिशन आफ इमेज क्या है तो आप यह लिखो के बिट्वीन बिट्वीन टू एफ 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 पॉजिशन क्लियर करना चाहो तो इसे एफ वन कर दो वन वन ट टू आप कर दो टू एफ टू एफ टू एफ टू ठीक है क्लियर हो गया कैसा है यह इसका साईज अब ध्यान रखना मैं जैसे जैसे आगे बढ़ूंग गा इस इमेज का साईज दीरे दीरे बड़ा होता जाएगा अब यह चोटा है इससे तब यह आप लिखोगे real and inverted real and inverted yeah, यहां लिख सकतो है small in size now comes the third case, third case क्या है क्या हम इस object को अब और आगे ला रहे है, 2F से उठा के 2F पर रख दो 2F1 से पीछे रखा था, आप 2F पर रख दो आप इसको यह optical center है, F2 and 2F2, तो आपने रखा इसको यहां अब देखो, apply करो, तीन में से कोई से दो rule apply कर दो, जैसे पहला rule है parallel है, तो focus से पास होगा, दूसरा rule apply कर दो, optical center वाला करना चाहो तो optical center वाला भी कर सकते हो, यह गया, optical center से इधर, और आप चाहते तो यह वाला भी कर देते हैं, कि focus से गया, उधर जाएगा, यह वाला, यूँ, और यह कुछ यूँ चला जाता, तीन मैंसे लेकर करने कोई से दो है, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, कि आप कोई से दो यूज कर लो, जरूरी नहीं है, image का बनती है, जहां intersection हुआ, उस point को मिला दो, 2F2 पर है, देखो, और वही size आएगा, जितना size की यह थी दनो same size की है, अगर आप इसे proper तरीके से draw कर होगे, that will come exactly the same, यहां पर आप वह थोड़ा size differ लग सकता है, लेकिन यह exactly same size की है, बना कहां पर, at 2F2 पर, कैसा है, same size है, और real and inverted ही है, ठीक है, तीन case हो गए, अब इन तीन को मैं रब कर देता हूँ, और यहीं बना देता हूँ, इसमें, now comes the next case, fourth one, fourth case क्या है, fourth case है कि अगर, object को मैं 2F1 और F1 के बीच में रखूँ यहां रखूँ तो क्या होगा, तो वही तीन rule हैं, तीन में से दो लगा लो, पहला आपने लगाया कि मानलो parallel है, पहला है कि parallel है, यह रहा parallel कहां से जाएगा, focus से पास करेगा, दूसरा मानलो आप optical center वाला लगा रहे हो, तो यह कहीं यहां पास करेगा, तो यह दो को image यहां बनी, image बनी 2F2 से पीछे और इस से size में बड़ी बनी, ठीक है, तो आप यहां लिखोगे, कि जब 2F और F की बीच में रखा था, तो यह कहला आया beyond 2F2, size कैसा है, enlarged है, बड़ा है, real है और inverted है, ठीक, अब यह तो हो गए 4 cases अब तक, अब हम पढ़ेंगे next cases, अब है fifth case कि अगर object focus पर रखा यानिक इसको और आगे ले करके जाओगा, यह है, convex lens, F2, 2F2, F1, हमने इसको रखा focus पर, apply करो rule, आपको मालूम है, तीन मैसे को इसे दो, parallel है, focus से जाएगा, यह चला गया focus, दूसरा, दूसरा आप optical center से भी इसको पास करा सकते हैं, अब आप ध्यान से देखो, कि यह जो lines हैं, दोनों parallel है एक दूसरे के, यह कैसी है, parallel है, तो यह यहां intersect करी नहीं रहीं, अब यह जैसे जैसे आगे बढ़ती जाएंगी, image का जो size अब दीरे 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 बड़ा होता जाएगा, अब कहीं suppose हमने माना कि यह कहीं parallel पर जाकर के meet करेंगी, let us suppose कहीं infinity पर जाकर के meet कर जाएंगी parallel lines, तो अगर यह infinity पर meet करेंगी, तो इनका size कैसा हो जाएगा, highly enlarged, बहुत बड़ी image बनेगी, highly enlarged, position क्या होगी, at infinity, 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 nature तो वही say में real inverted रहे गई, अब आया last case, last case है कि मान लो, यह optical center है, यह F2 है, यह 2F2 है, यह F1 है, यह 2F1 है, कि अगर object optical center और focus के बीच में रखा हो यहाँ, तो अब इसकी image कहां बनेगी, rule आपको पता ही है, पहली line आपने parallel दिगा दी दर से, अब दूसरी line किदर से जाएगी, दूसरी line optical center से पास होगी यह, तो अब तो यह parallel भी नहीं रहे, जो आप यह को, अगर आगे image नहीं मिल रही है, थम इसको extend करेंगे पीछे, पीछे की तरफ आपने इसको extend कर लिया, पीछे की तरफ आपने इसको extend कर लिया, तो जब भी image extension से मिलती है, यानि कि आपने बढ़ाना बढ़ा इसको पीछे, तो इस तरह की image को हम virtual कहते हैं कि यह virtual है, और virtual का जोड़ीदार कौन है, erect, यह भी ध्यान लगाना, erect का मतल़ होता है सीधा, यह बलकुँ सीधा बनाए, तो अगर erect है तो जाहर सी बात है, वो वर्चल होगी, ठीक है, और अगर वर्चल है तो वर्चल के साथ erect आएगा, वर्चल है तो erect है, एरेक्ट है तो वर्चल है इसे ही रियल है तो इन्वर्टेड होगी, इन्वर्टेड है तो रियल साथ में जुड़ा ही होगा, यह इनके जोड़ीदार है, तो यह जो है, इस इमेज का नेचर कैसा हो गया, यानि किस तरह की है, तो आप यह लिखोगे, यह है वर्चल अड एड इरेक्ट, यह अकेली ह आइड अफदा जएयट और किधर बनेगी, वेहाइंड ऑबजेट, ऑबजेट के पीशे बनेगी, ठीक है, याद रखने का तरीका देखना चाहो तो देख लो, कि यह जाद रखो यह सेइस का होता है इससे पीछे जाऊए तो साइज सोटा हो जाएगा इससे आगे जाऊगे ओए साइज बढ़ा हो जाएगा इससे ऊपर जाने पर साइज छोटा इससे आगे जाने पर साइज बढ़ा यह तो कहानी हो गई अब बात करेंगे थिसको उसको नोट कर लो इसके बाद फिर हम गई अब है image formation by concave lens तो देख इसमें दो ही case होते हैं, पहला case, पहला case, suppose ये है, concave lens, 2F, F, F and 2F, object माल लो कहीं infinity पर रखी है, object कहां रखी है, कहीं, infinity पर रखी है, माल लो ये object रखी है, बहुत दूर, क्या होगा कि को इसाहित पूंट इस चेंट करना पड़ेगा यापने फिछ एक्सेंट G 의 को डावन पीच एक्सेंट होंबे कहां मिले फोकसस पर क्या है साइज है पॉंइट साइज है साइब फोकस पर साइज कैसा है और येचर कैसा है विर्ट्वा एंड इ्रेक्ट है बर्चियों है क् Especially एक्स्टेंड करना पड़ा हमको इध्यान रखना और इमेज फॉर्मेशन जो है नियुमेरिकल के लिहाज से भी बड़े इंपोर्टेंट है इसलिए ध्यान से इनको पढ़ना भी है रिवाइज भी करना है कि सब्सक्राइब हाइज और भी कि यहां अब्जेक्ट को रखत दिया मिएए इदर ठीक है अगर मैं अब्जेक्ट को यहां रखूँगा तो क्या होगा पहला आपने लगाया यह कि यह फोकस से पास नो सॉरी यहां पहला है कि अगर यह है तो यह डैवर्ज कर देगा इसको कहीं फोकस से पास होती ही नजर आएगा आपको यह वाली दूसरा दूसरा है कि अगर ऑप्टिकल सेंटर से पास होगा यह अप्टिकल सेंटर से तो यह दो को इंट्रसेक्शन यहां मिल रहा है गहीं यह अगर ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में तो अगर ऑब्जेक्ट को आप बिट्वीन इंफिनिटी एंड ऑप्टिकल टरो मिलेगी कैसी डीमिनिज्द जाने के स्मॉलर इन साइज और नेचर कैसा होगा वर्चुवल एंड एरेक्ट वर्चुवल एंड एरेक्ट ठीक है तो यह हमने अब तक पढ़ लिया इमेज के बारे में अब हमको जो पढ़ना है वो पढ़ना है एक तो पढ़ना है sign convention एक पढ़ेंगे हम lens formula एक पढ़ेंगे magnification concept खतम हो जाएंगे फिर इसके रह जाएंगे numericals तो अब next topic है है sign convention तो sign convention देखना है यानि कि इसका use है जब हम numerical solve करेंगे तो numericals में किस चीज को जैसे के focal length है object distance है image distance है height of object है height of image चीजों को sign जो है वो कैसा रखना है positive कौन सा होगा negative कौन सा हो इसके लिए इस्तमाल होता है sign convention तो coordinate geometry आपने पढ़ा ही होगा अगर अगर आपने पढ़ा है तो अगर convex lens है तो optical center जो है बिल्कुल और इजन प्याना चाहिए यह optical center हो ठीक है optical center से जितनी भी left side की जो distance है यह distance अगर आप इदर measure कर रहे हो तो यह distance negative ली जाती है यानि कि minus x जो है यह minus x को represent कर रहा है और अगर optical center से आप इदर जाओगे तो it will represent plus x यानि कि यहां की जो distance है यह यह positive ली जाएगी similarly इस optical center और principle axis की बात हो रहे है और principle axis से आप उपर की अगर distance देखो वे तो इदर plus y मौझूद रहता है तो इदर ऊपर की direction में है इसकी positive value लेनी है और अगर down direction में आप distance को देखने जा रहे हो या height को देखने जा रहे हो तो इसको negative consider करते हैं for example मैंने इस convex lens के सामने एक object को रख दिया यह रहा अगर object मैंने यहां रखा है तो तो optical center से ले करके और इस object तक की जो दूरी है यह यह object distance कहला दी इसे हम यू से represent करते हैं यू क्या है object distance और मान लो suppose इसकी जो image है वो कहीं यहां बनी यह image बनी यह object है और इधर image बनी है तो optical center से ले करके और image यह जो distance दूरी है यह दूरी इसको वी से represent करते हैं और वी होता है image distance ठीक है दूसरा वर्ड भी आपको मिल जाएगा position of object पोजिशन आफ ऑबजेक्ट या फिर position of image ठीक है अब next चीज देखिए इस object की उंचा ही कितनी है या कितना उंचा है टॉल या height कुछ भी factor दिया हो सकता है कि यह कितना उंचा है तो यह जो height है principle axis से जब आप उपर लेके जाओ ने यह height तो यह कहलाएगा height of object object ही तो है यह object की height यह हो गया height of height of object इसी तरीके से यह जो image है यह कितनी उंची है that is height of image तो यह हो height of height of image अब देखो object इस lens के सामने रखा है दूरी कितनी है तो यहां से आप देखोगी कितना दूर है यह वाली इस साइड बन रहा है तो भी की वर्यू नेगेटिव अगर देखो यह तो ऑल्रेड़ी इसकी height of object जो है यह height object को तो सीधा ही रखोगे हमेशा ऐसे तो यह height of object यह हमेशा positive होने वाला है इमेज इदर भी बन सकता है और इदर भी बन सकता है अगर नीचे की तरफ बना है इमेज तो यह negative आएगा और अगर उपर की तरफ बना है तो यह positive आएगा तो यह negative positive हो सकता है तो यह रहा sign convention कॉन वेक्स के लिए कॉन केव के लिए भी ऐसी कानी है से जो optical center है और जो origin है वह सेम साइड कौन साइड होते हैं बास object यहां रखा तो यह यू है इमेज मान लो यहां बना तो यह भी है ध्यान देने वाली बात क्या है अब देखो ध्यान से sign convention में कॉन वेक्स लेंज हो या कॉन वेक्स मिरर हो ऐसे ही कॉन केव लेंज हो या कॉन केव मिरर हो इनकी focal length हमेशा negative रहती है इनकी focal length हमेशा positive रहती है यह ध्यान रखना कॉन केव मिरर ध्यान होगा आपको कॉन केव मिरर इस तरह का होता था मिरर ध्यान करो और sign convention लगाते थे तो focal length इदर आती थी negative side में इसलिए इसकी focal length negative वहा करती थी तो चाहाए लेंस हो चाहिए mirror हो focal length negative होगी इदर lens हो या mirror हो focal length positive होगी ठीक है तो यह तो होगी कहानी focal length की और डाइग्राम से ही आप काफी चीज़ में बता पाओगे कि क्या चीज positive है क्या चीज negative अब जैसे यह है मान लो यह है concave lens concave lens में यू negative रहेगा और वी भी negative रहेगा हर case में रहेगा चाहे case कोई सा भी हो positive नहीं आएगा भी negative ही आएगा अगर कौन give है तो क्यों क्यों को objective इसी side बना था image भी इदर ही बनता है आपने दो case पढ़ेते image formation को ध्यान करो यहीं बनने वाला है और कहीं बने गई नहीं तो 1 by V minus 1 by U is equal to 1 by F है वी क्या है यह है image distance वी है image distance यू है object distance यू है object distance और F है focal length यह कहलाता है lens formula अब बात करते है magnification क्या होता है तो magnification होता है ratio of height of image upon height of object height of image upon height of object magnification का मतलब होता है lens ने mirror ने उस object की जो image बनाई है वो कितनी ज़्यादा बड़ी यह कितनी ज़्यादा छोटी बनाई है दूसरा भी formula है इसका वो है V upon U याद रखना अगर mirror है तो यह माइनस लगा होगा लेकिन अगर lens है तो खाली ऐसे ही रहेगा यह अगर formula है तो यह lens का होगया और यह माइनस लगा दो तो अब यह mirror का होगया यह माइनस लगा हुआ है तो यह lens formula है और यह प्लस कर दूँगा तो mirror formula होगया आसान चीज है लेक कुछ चीज़ें याद रखनी है आपको क्या हो Magnification मैं आप देख रहे हो Height of Image upon Height of Object अगर Magnification 1 से बड़ा हो Magnification 1 के बराबर हो Magnification 1 से छोटा हो Magnification positive हो Magnification negative हो इतनी सारी चीज़ें देखनी है आपको Magnification 1 से बड़ा हो तो क्या होगा Magnification की value 1 से बड़ी आएगी तो क्या होगा 1 से बड़ा ये term कब होगा 1 से बड़ा तब होगा जब ये numerator बड़ा हो Height of Image बड़ी हो Height of Object से तो ये वाला term 1 से बड़ा कब होगा तब ही होगा जब ये numerator बड़ा हो जाए जैसे suppose 3 upon 2 है Numerator बड़ा है Numerator छोटा है इसे आप अगर solve रहो तो 1.5 आएगा कब हुआ जब Numerator बड़ा हो गया Numerator बड़ा का मतलब जो image बनी है उसकी उंचा ही जादा हो जाए तो अगर M की value 1 से बड़ी है तो आप कह सकते हो image is magnified इमेज is magnified यह आप कह सकते हो size of image size of image is greater अगर 1 के बराबर हो तो अभी magnification 1 कब आएगा यह पूरा factor 1 कब बनेगा जब यह दौनों एक जैसे हो जाए जैसे 3 upon 3 है कटेगा तो बनाएगा इसका मतलब height of image और height of object दौनों same हो जाएए यह कब होगा जब height of image और height of object बराबर हो यह कब हुआ था जब height of image बड़ा हो height of object से तो यहां अगर magnification 1 आया है इसका मतलब है कि size जो है वो same रहेगा same size of image as that of object as that of object magnification 1 से छोटा हो कब होगा छोटा देखो यहां से इसे देखो 1 से छोटा तब होगा जब यह उपर वाला जो part है छोटा हो जाए जैसे 2 upon 3 यह मालो 2 upon 5 है यह ऐसे 2 upon 5 अब देखो numerator छोटा है denominator बड़ा है अब इसे स्वाल आपको रहो तो आएगा 0.4 हो देखो 0.4 1 से छोटा है तो 1 से छोटा कब हुआ 1 से छोटा तब हुआ जब numerator छोटा था निमेटर छोटा का मतलब कि height of image अब छोटी है height of object से इसका मतलब image is demagnified जो आपको image मिली वो demagnified मिली अब बात आती है positive कब आएगा सोचो positive आने की दो condition है मैं इसको मिटा देता हूँ अब देखना है कि magnification positive कब आएगा और उससे क्या होगा मैंने आपको बताया m is equal to a height of image upon height of object और sign convention में हमने ये देखा था sign convention किसी का भी लिए से ही ले रहा हूँ है sign convention हमने देखा था height of image जो है ये तो positive ही रहेगी sorry object वाली height of object तो हमेशा positive रहेगी ये तो fix है ये positive हो ये fix हो ये अब अगर इस पूरे term को positive बनाना है तो उपर वाले को positive होना पड़ेगा इसको भी positive होना पड़ेगा और ये positive कब होगा इस positive का मतलब क्या है इस positive का मतलब ये है कि image भी उपर ही बन रही है और ये हमेशा किस case में होता है तो ध्यान करो concave वाला case याद करो concave में दो ही case थे दोनों case में ऐसी image बन रही है एक में point object है वो भी virtual erect है और ये भी virtual erect है अगर magnification positive है तो ध्यान रखिए image जो बनेगी that will be virtual and erect virtual and erect और अगर magnification negative है तो negative कब होगा ये value तो fix है height of image upon height of object ये तो fix है नीचे वाली positive तो इसको negative होना पड़ेगा इसको negative होना पड़ेगा और अगर ये negative हो गई negative का मतलब कि नीचे की तरफ बनी और अगर ये नीचे की तरफ बनी image अगर उल्टी बन रही है image अगर उल्टी बन रही है तो वो क्या रेप्रेजेंट करता है image है real and inverted image कैसी है real and inverted अब इसी से आप बता पाऊगे इसी से अब बता पाऊए कि लेन्स कैसा है अगर रिमेज वर्चौल इन्वर्टेड है तो आ रही है तो देखो लेन्स कौन किव ही ह arguably हालांकि एक केस विए ऐसी बात नहीं है लेकं इसमें और लेकбо स्पूल हरा तो हर आट इसे बनेगा Б production लेकcciones हिमेजर अगर रिए्न इन्मेटेट बनेगा है तो रिएल इन्वेटेट कॉन कैव में तो बनने का कोई चांस ही नहीं है शाय रिएल इन्मेटेट हमलेशा ही तो फुकॉन वैपस। नहीं से इंआ मैडन मैनेइखेयं में तो मैं ब्यूस्यक्र से पूछा जाया हैẹ razza साथ में अगर आपसे नेचर पूछा है तो नेचर के लिए भी आपको मैगनिफिकेशन निकालना पड़ेगा और मैगनिफिकेशन की मदद से आप बताओगे कि इमेज कैसी बन रही है नेचर में हमको बताना होता है कि इमेज कैसी बनी नेचर में हमको बताना होता है कि इमेज कैसी बनी है वर्चोल इरेक्ट बनी है या दिल इन्वेटेट बनी है वैसे तो आप इमेज फॉर्मेशन से भी क्वेश्चन को बरबली सॉल्व कर सकते हो मैं नुमेरिकल वाला पार्ट जब वीडियो आएगी तब आप देखना उसमे मैं आपको बताऊँ किस तरह से क्वेश्चन सौल्व हो रहा है मतलब आधा क्वश्चन वर्बली सौल्व रहा इमेज फॉर्मेशन के कंसे वो रहा है बाकी प्रूफ हम उसको करके भी कर सकते हैं तो यह कंसेप्ट वाला जो पार्ट था यह हो गया फिनिश रेफ्लेक्शन का खत् λέम हो गया है यही अजिए को बात वीडियो है और की और रिजसट टे बाद भी वीडियो रहे पहिन नुम्हील के बागर पी शोत हुटर हो जाएक खुत वीडियो अच्छा लगया हो तो लाइक शक्तॉसकराब जरूरे और अपने दोस्तों में को शेयर करें और स्लेवर्स जो है नाइन सेंद एलेवन सुल सभी का इसमें रहने वाला है इसलिए कीप अप्डेटेड एंड कीप वाचिंग थेंक यू